तो आपको चाहिए गेमिंग लैपटॉप और आपका बजट है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ और सिक्सटी थाउजेंड के अंदर लैपटॉप बहुत ज़्यादा लिमिटेड है। तो उसी के ऊपर बात करेंगे आपके लिए कौन सा बेस्ट पिक होगा जो मैंने आप लोग के लिए सिलेक्ट करके रखा है। लास्ट तक वीडियो को देखो, आपको पता चल जाएगा। तो चलिए किक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं Fresh Updates. करने अच्छा लगता है तो लाइक जरूर प्रेस करना, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। नए हो चैनल पे तो नीचे सब्सक्राइब का रेड बटन है प्रेस करो, साइड में जो घंटी है वो भी प्रेस करना ताकि कोई भी अपडेट आप फ्रेश अपडेट से मिस ना करे। तो एक हम्बल रिक्वेस्ट है, जाकर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो, बहुत सारी ऑफर्स वगैरह डालते रहता हूँ और कुछ रिक्वेस्ट करते हो वो भी वहां पर ही मैं अपडेट करता हूँ, तो जाकर ज्वाइन जरूर करना। नीचे आपको कमेंट सेक्शन में पिन कमेंट में लिंक मिल जाएगा, साथ साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक होगा, जाकर वो ज्वाइन करना ही करना। ओके, तो चलिए अभी बात करते हैं कुछ ऐसे फैक्टर्स जिसको आप लोग अवॉइड नहीं कर सकते before considering a laptop under sixty thousand. पहला पार्ट स्किप मत करो, पहला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, वन फोर्टी फोर पी में होने से भी देख लो। फर्स्ट क्राइटेरिया जो है यहाँ पे वो है सीपीयू। तो यहाँ पे सीपीयू देखो, इंटेल और एएमडी दो ब्रांड्स प्रोड्यूस करता है। तो इंटेल की तरफ से अगर आप जाना ही चाहते हो तो आई फाइव के नाइन जनरेशन से नीचे नहीं देखना है, वही आप लोग को मिलेगा और उसके साथ ही आपको जाना पड़ेगा और उसको ही आप लोग कंसिडर कर सकते हो। तो अगर आप लोग इंटेल के डाई हार्ट फैन हो तो इंटेल का वो लैपटॉप ले सकते हो, अगर नहीं हो तो एएमडी की तरफ से अच्छा ऑप्शन है, वो है एएमडी की Ryzen 5 4600H, जो कि बहुत ही बेहतरीन प्रोसेसर है। अगर आप लोग को एक लाइट वेट लैपटॉप चाहिए था तो मैं रेकमेंड करूंगा 5500U भी देख सकते हो, AMD की Ryzen 5 5500U, जो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है टू गो विथ। तो सीपीयू की बात हो गई, अभी रैम की बात करते हैं तो आठ जीबी की यहाँ पे रैम मिलती है जो कि फर्दर अपग्रेड ऑप्शन के साथ आता है। और यहाँ पे बात करूँ मैं डिस्प्ले की तो 15.6 इंच की फुल एच डी डिस्प्ले मिलती है, बट यहाँ पे 60 हर्ट्ज की आप लोग को रिफ्रेश रेट मिलेगा। यहाँ पे 144 हर्ट्ज वगैरह एक्सपेक्ट मत करना in this price point. Lastly यहाँ पे स्टोरेज के मामले में फाइव ट्वेल्व जी बी की एस एस डी या फिर आप लोगों को one T B plus two fifty six G B की एस एस डी का ऑप्शन मिलेगा, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। तो चलिए अभी एक एक करके रिकमेंडेशन जो है वो देख लेते हैं। तो पहला जो रिकमेंडेशन है यहाँ पे मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड कहूँगा कि आप लोग A M D Ryzen 5 4600H के साथ जाओ। तो पहला लिस्ट पे जो लैपटॉप है वो है लेनोवो की तरफ से, Lenovo IdeaPad Gaming 3। तो यहाँ पे अगर मैं स्पेसिफिकेशन वाइज देखूँ तो Ryzen 5 की आप लोगों को हेक्सा कोर प्रोसेसर देखने को मिल जाती है, जहाँ पे 4600H का सीपीयू है और ये बहुत ही बेहतरीन काम करेगा। और यहाँ पे आठ जीबी का रैम है जिसको फर्दर अपग्रेड कर सकते हो। One T B plus two fifty six G B की एस एस डी के कॉम्बो स्टोरेज मिलती है और एक ऑप्शन है पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी के साथ। दोनों ऑप्शन मैं नीचे लिंक दे दूंगा, चेकआउट कर सकते हो। चार जी बी के यहाँ पे ग्राफिक्स है, यहाँ पे दोनों के दोनों लैपटॉप्स के अंदर आपको 1650 की ग्राफिक्स मिल जाती है, उससे ऊपर नहीं मिलेगा इस बजट के अंदर। और दोनों के दोनों लैपटॉप्स में आप लोगों को 60 हर्ट्ज का ही डिस्प्ले मिलता है। तो ये था एक ओवरव्यू। अगर मैं बात करूँ इस लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी की तो एवरेज बिल्ड क्वालिटी है, उतना ज़्यादा आप लोग को बहुत ही बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी नहीं मिलेगा, बट परफॉर्मेंस वाइज आप लोग को बहुत ही अच्छा लैपटॉप देखने को मिलता है। तो थर्मल्स इस लैपटॉप के डिसेंट है, जहाँ पे मैक्सिमम टेम्परेचर जो 85 डिग्रीज के आसपास जाता है, तो हीटअप होता है, हीटअप नहीं होता है वो नहीं कहूँगा, बट ये मैनेजेबल है जिसको आप लोग यूज़ कर सकते हो। 45 वाट की टीडीपी है तो पावर कंजम्पशन थोड़ी होती है, इसीलिए हीटअप ज़्यादा हो जाता है ये लैपटॉप, बट इसके थर्मल्स ठीक ठाक आप लोग को दे देता है परफॉर्मेंस। और पोर्ट्स के मामले में सारे पोर्ट्स अवेलेबल है, जितने भी चाहिए आप लोग को सब कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर मैं बात करूँ आर जे फोर्टी फाइव जैक की, वो भी अवेलेबल है। साथ ही साथ यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव एम की जैक, यहाँ पे टाइप सी की पोर्ट, सब कुछ मिल जाता है इस लैपटॉप के साथ। और यहाँ पे कीबोर्ड की बात करें तो कीबोर्ड में आप लोग को बैकलिट मिल जाती है, तो कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आप लोग प्रोग्रामिंग वगैरह भी करना चाहते हो इस लैपटॉप से कर पाओगे, इंजीनियरिंग वर्क करना है वो भी कर पाओगे, तो गेमिंग करना है वो भी आप लोग आसानी से कर पाओगे। अगर मैं गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करूँ तो सिक्सटीन फिफ्टी जैसा परफॉर्म करता है वैसा ही परफॉर्मेंस देगा। एक मैंने लैपटॉप रिव्यू किया था Ryzen five fifty five hundred U, उससे इसको अगर कंपेयर करते हो तो एक दो एफ पी एस का डिफरेंस आता है, उतना ज़्यादा वास्ट कुछ भी डिफरेंस नहीं है। तो इसके साथ आप लोग जा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। इसका मल्टी कोर परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, जिसपे आप लोग को मल्टीटास्किंग के टाइम में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगर सिक्सटी थाउजेंड आपका बजट है तो लेनोवो की तरफ से IdeaPad Gaming 3 is the first option जो मैं आप लोगों को कहूंगा। तो नेक्स्ट दो लैपटॉप जो है वो भी दोस्तों AMD की तरफ से है। तो यहाँ पर AMD की तरफ से जो Acer Aspire 7 Ryzen 5 5500U के साथ लैपटॉप आया था 2021 में, जो मैंने रिव्यू करके रखा है, आप लोग आई बटन में लिंक मिल जाएगा, आप लोग जाकर देख सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेक कर सकते हो, तो उसका Full Review देखना। वो एक अच्छा लैपटॉप है अंडर 55,000, जो कि आप लोग 100% कंसिडर कर सकते हो। अगर आपको चाहिए सिक्सटीन जी बी का वर्जन तो एसर की वेबसाइट से भी वो ले सकते हो, सिक्सटीन जी बी आप लोग को वहां पर भी देखने को मिल जाएगा सिक्सटी थाउजेंड के बजट के अंदर। अगर आप लोग एट जी बी लेते हो तो उसके साथ आप लोग एक रैम स्टिक खरीद के एसर की केयर में लगा लेना, तो आपका जो है लैपटॉप बहुत ज़्यादा बेहतरीन चलेगा और वो बहुत ज़्यादा पावर एफिशिएंट प्रोसेसर भी है। उसका डिटेल स्पेसिफिकेशन नहीं बताऊंगा, रिव्यू है, जाकर वो वाला देख लो, आपको समझ आ जाएगा। बहुत लोग मुझे बोल रहे थे कि सिक्सटी थाउजेंड में ऐसा लैपटॉप बताओ जिसके अंदर हल्के फुल्के गेमिंग मैं कर पाऊंगा और साथ ही साथ जो है Light Weight भी हो। तो यहाँ पे फिर से मैं कह रहा हूँ लेनोवो की तरफ से लेनोवो आइडियापैड 5 नाम का एक लैपटॉप है जो कि राइजन 7 की ऑक्टा कोर सीपीयू के साथ आता है, जो forty seven hundred you series की है। यहाँ पे जो ये लैपटॉप है यहाँ पे आठ जीबी की रैम मिल जाती है आप लोग को और साथ ही साथ पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी मिलती है, विंडोज़ टेन होम है, बहुत ही Light Weight लैपटॉप है, 14 इंच की डिस्प्ले के साथ आती है, आईपीएस डिस्प्ले मिलता है, 1.39 केजी की वेट है और एमएस ऑफिस भी इसके साथ मिल जाता है। तो ये वाला लैपटॉप जरूर एक बार चेकआउट करना है, अमेजॉन फ्लिपकार्ट दोनों में अवेलेबल है, जहां पर भी कम आप लोगों को देखने को मिलता है वहां से खरीद सकते हो अगर आपको चाहिए तभी। अगर आप लोग को एक Light Weight लैपटॉप चाहिए तो इसके अंदर आप लोग को डेडिकेटेड ग्राफिक्स नहीं मिलता, यहाँ पे आर एक्स की वेगा 10 ग्राफिक्स मिल जाती है जो कि बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दे देगा। अगर आप लोग कैजुअल गेमिंग करना चाहते हो तो इसका आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो। तो एक Light Weight लैपटॉप बहुत लोगों ने डिमांड किया था, तो ये बहुत ही अच्छा चॉइस है under sixty thousand to go with. अगर आप लोग को राइजन का ही प्रोसेसर चाहिए तो ये देख सकते हो। अगला जो है दोस्तों यहाँ पे और एक लैपटॉप है जो कि थोड़ा Light Weight है, वो है एमएसआई की तरफ से एमएसआई मॉडर्न 14, जो Ryzen 5 की 4500U के साथ आता है, मेटल बिल्ड है 1.3 केजीज के आसपास इसका वेट है। राइजन की Ryzen 5 4500U मिलता है, एट जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी। यहाँ पर भी आप लोग को वेगा 8 की ग्राफिक्स मिल जाती है, तो आप लोग को ग्राफिक्स परफॉर्मेंस में भी अच्छी खासी यहाँ पे आप लोग को चीज़ें देखने को मिलती है। साथ ही साथ बैकलिट कीबोर्ड है जो बहुत ही अच्छा एक लैपटॉप है जिसके साथ आप लोग जा सकते हो। ये दो ऑप्शंस था जो मैंने आप लोग को बता दिया। अगर आपको लाइट वेट चाहिए अंडर 55 टू 60,000 तो ये दोनों लैपटॉप्स में से कोई एक चूज कर सकते हो, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। अभी बात करते हैं इंटेल का ऑप्शन क्या है। तो इंटेल के ऑप्शन में यहाँ पे फर्स्ट मैं कहना चाहूँगा लेनोवो की तरफ से Lenovo Legion Y540, ये one of the best laptop था जिसका थर्मल्स अच्छा है, डिस्प्ले अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी बहुत बेहतरीन है। तो ये लैपटॉप आता है दोस्तों आई फाइव के नाइन जनरेशन के प्रोसेसर के साथ, आठ जी बी का RAM, one T B H D D, two fifty G B S S D का कॉम्बो है और यहाँ पे चार जी बी की आप लोग को G T X sixteen fifty graphics मिलती है। यहाँ पर भी सिक्सटी हर्ट्ज का ही डिस्प्ले मिलता है। तो ये बहुत ही रेनाउंड लैपटॉप था 2020 में। तो अगर आप लोग अभी भी ये लैपटॉप कंसिडर करना चाहते हो तो आपकी मर्जी, आप लोग ले सकते हो, आपको कोई भी निराशाजनक परफॉर्मेंस तो नहीं देगा। 15.6 इंच का डिस्प्ले है, फुल एच डी डिस्प्ले मिलेगा, तो यहाँ पे आराम से जो है आप लोग गेमिंग वगैरह कर पाओगे। नॉर्मल स्टोरी बेस्ड गेम्स खेलोगे तो उतना पता नहीं चलेगा। जब भी आप लोग जितने भी लैपटॉप्स मैंने बताए इसके अंदर आप लोग high F P S multiplayer games खेलोगे ना, तब आपको जो है हाई रिफ्रेश रेट में जो मज़ा आता है ना वो तो नहीं आएगा, ये डायरेक्टली मैं कह देता हूँ। तो बट इनसे आप लोग गेम को तो एंजॉय कर सकते हो, in medium to low setting या फिर मीडियम टू हाई सेटिंग्स भी खेल पाओगे। बट स्टोरी बेस्ड गेम जो 2018 से पहले लॉन्च हुआ था वो आराम से चलेगा। नए टाइटल जो है वो मीडियम टू लो में आप लोग खेल पाओगे। अगर मैं बात करूं और दो ऑप्शन इंटेल की तरफ से, मैं जस्ट नाम बता देता हूं आप लोगों को। एमएसआई की तरफ से जी एफ सिक्सटी थ्री जो कि आई फाइव की नाइन जनरेशन के साथ आता है, जिसके अंदर आप लोग को 1650 की मैक्स क्यू देखने को मिलती है। डिस्प्ले डिसेंट है, इसका जो थर्मल्स है वो भी डिसेंट है, बट एक चीज़ है इसके बैटरी बैकअप जो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, ये एक डाउनफॉल है इस लैपटॉप का। बाकी ये लैपटॉप बहुत ही अच्छा है जिसको आप लोग देख सकते हो। उसके बाद आता है एसर की तरफ से Acer Aspire 7 i five की नाइन जनरेशन की। यहाँ पे आप लोगों को 1650 Ti मिलती है अंडर 60,000। तो यहाँ पे आप लोगों को आठ जीबी की रैम, पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी मिल जाती है और ये 15.6 इंच की फुल एच डी डिस्प्ले के साथ है। डाउनफॉल क्या है, यहाँ पर भी आप लोग को पाँच सौ बारह जीबी जो है उसको आप लोग अपग्रेड नहीं कर सकते। चाहे तो आप लोग एक्सटर्नल जो है ड्राइव लगा सकते हो जिसके अंदर आप लोग स्टोर कर सकते हो आपके सामान को। बट मेरी अगर रिकमेंडेशन मानो तो फर्स्ट पिक मैं कहूँगा 60,000 अगर आपका बजट स्पेंड कर सकते हो then you must go with Lenovo IdeaPad Gaming 3 जो कि one of the best option है राइट now on market. आपका बजट थोड़ा कम है देन आप लोग जो है Ryzen 5 5500U Acer Aspire 7 के साथ जाओ। अगर आपको लाइट वेट लैपटॉप चाहिए तो दो ऑप्शन है, इनमें से आप खुद सिलेक्ट कर लो आप लोग को कौन सा लेना है, MSI Modern 14 या फिर जो है लेनोवो की तरफ से Lenovo IdeaPad फाइव। तो ये दो लैपटॉप्स था जो मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आया in light weight category. Casual gaming करना चाहते हो उनके अंदर कर पाओगे। तो I hope जितने भी मैंने चीज़ें बताई आप लोग को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कर देना। अगर कोई भी लैपटॉप परचेस करना है तो नीचे बेस्ट बाय लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर भी परचेस कर सकते हो। तो मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए पुराने वीडियोस को जाकर देखो, अच्छा लगे लाइक करो, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो। मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe, bye bye.